नमस्कार, बहुत स्वागत है आज के खास लव राशिफल में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend. आज चंद्रमा पुष्य और आश्लेषा में है, कर्क राशि में है। क्या फल देगा आपको, पूरी जानकारी हम आपको देंगे, लेकिन आपको जानकारी दे दें कि 3 सितंबर तक गाजियाबाद और 4 से इंदौर, फिर पुणे, मुंबई, सूरत, राजकोट, अहमदाबाद, जिस भी शहर में आपको मिलना हो नंबर आपके सामने है, मिलने आ सकते हैं। शुरुआत करते हैं अब आज के स्पेशल लव राशिफल का। मेष राशि, बहुत रिलैक्स रहेंगे, लव लाइफ जिंदाबाद। वृषभ राशि, थोड़ा परेशान रहेंगे, चीजें थोड़ी बिगड़ी सी लग रही हैं। मिथुन राशि, आपका वक्त आपको मुबारक। कर्क राशि, अद्भुत दिन है, नए प्रपोजल मिलेंगे। सिंह राशि, चीजें आपके हिसाब से बेहतरीन हो रही हैं। कन्या राशि, जैसा आपने विचार किया है उसके हिसाब से आपको रिजल्ट मिलेगा। कन्या राशि, संतुलन बना हुआ है और यही आपके लिए अनुकूलता देगा। तुला राशि, सब कुछ आज हो सकता है। वृश्चिक राशि, साथ में घूमने टहलने का योजना बना सकते हैं। धनु राशि, कुछ पुरानी समस्याएं सामने आ सकती हैं। मकर राशि, आज जल्दीबाजी में फैसला टाल दीजिएगा। कुंभ राशि, आसपास के लोगों पर ध्यान दें, रिश्ता खराब कर रहे हैं जो दोस्त आपके हैं। मीन राशि, दिन आपका एंजॉय करिए। क्या उपाय करना है आज? सामान्य जल ले लीजिए, उल्टे हाथ की मध्यमा से क्लॉकवाइज चलाइए और पी लीजिए। पीने के दौरान उनका नाम 3 बार अपने मन में दोहरा लीजिए। आज के 3 लकी राशियों में नंबर 3 पर सिंह राशि, नंबर 2 पर कुंभ राशि, नंबर 1 पर टॉप पे वृषभ राशि। सावधान होने वालों में 1 नंबर पे मिथुन, 2 नंबर पे आज तुला और 3 नंबर पे मीन। सावधान रहें, विवादों से बचें, मुश्किलें आ सकती हैं। आज के इस अंक में इतना ही। अनुमति दीजिएगा, कार्यक्रम को शेयर जरूर किया करें और अपना प्यार देते रहें। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य santosh santoshi जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।